हलो स्टुदेंट्स! हम रॉक पर बात कर रहे थे, चट्टानों पर बात कर रहे थे, अब उसमें हमारा जो अंतिम चलता है चट्टानों将 वो है रोक साईकल, चट्टान चकर, देकि चट्टान चकर क्या है? चट्टान की तीन रूप बताए हमने, आपका आगने चट्टान, अफसाधी चट्टान और कायांतरी चट्टान चट्टान एक रूप में नहीं रहोती है बहुत लंबे समय तक एक जैसे नहीं रहती है उसमें रूप परिवर्थत होता है अर्थात पहले, सबसे पहले बनी आगने चट्टान इसे हम primary rocks कहते हैं primary rocks और ये चट्टान है अफचे के कारण है आपकी अफशादी चट्टान मनती है या ताब, दवाब और आयतन के कारण है कायांत्रित चट्टानों का निर्वान होता है अर्थाद आगने चट्टान है सबसे पहले जैसे कहीं जोलाम की क्रिया होगी और जहां जोलाम की क्रिया होगी तो महां मैगमा का विस्तार होगा और मैगमा का विस्तार होगा तो आगने चट्टान का निर्मान होगा फिर दूसी चीज़ है ये आगने आपका मैगमा है सोलिद होगी आपका कठोर होगी और उससे हमारा किसका निर्वाण होगा आगने चटान अब आगने चटान में बैदरेंग की घटना होगी अपसे और अपरदन नहीं होगी अपसे जिसमें बहुत एक और परदन के कारक नदी आपका जो वाई है एर है मानी है गिलेसियर है वो इसको एक इस्तान से तूसे इस्तान को जमाब करेगी अब माली जै यहां से जमाब किया और यहां पर जहां एकटा होगा उसे क्या का जाएगा सेडिमिंट तो सेडिमिंट का नेर्माण होगा और मैं फिर बताया था कि जब सेडिमिंट बनेगा तो उन्में पहले चटान के कंण होगी उसमें पीड़ पोदे भी होंगी आपका जीवासमी भी होगे और जीसे कटोर रूप चट्तान बनेगी जिसे sleeve oven या lithification कहा जाता है lithification होगा और जब lithification हो जाएगा उसी से निर्मान किसका होगा हमारा sedimentary rocks, अब साधी चट्टान का निर्मान होगा दूस्य चीज़ है अब साधी चट्टान का आगनी चट्टान से भी बनती है और कायांत्रे चट्टान से भी क्योंकि कायांत्री चट्टान पर भी अप्षय और परदन की घटना होगी और उसको सेडिमेंट प्राफ्त होगा और सेडिमेंटरी रॉक्स का निर्मान हो जाएगा तीसरी चीज कि आपकी ये अफसादी चट्टान अफसादी चट्टान का है जब ताप और दवाब के कारण है रूप परिवर्तित होगा तो कायांत्री चट्टान परिवर्तित होगी आगने चट्टान भी ताप और दवाब गनहत्त के कारण है किसी तरह सो सकता है जल से हो सकता है प्लेटों के मुमेंट के कारण हो सकता है उसका रूप परिबर्तित जब हो जाएगा तो उसे कौन सी चट्टान वनेगी मेटामॉर्फिक कायांत्रिच चट्टान का निर्मान होगा अब दूसरी चीज है सेडिमेंटी रॉक्स के लिए हमारा सेडिमेंट है अफसाद है आगने और अफसादी से नहीं मिलता हमारा इस आपका आगने और कायांत्रिच से नहीं मिलता अफसादी चट्टान से मिलता है जैसे कोई चट्टान है आपकी मालीज बरसा हुई बरसा होन इनको अफसाद की मात्रा है प्राप्त हो जाती है उसके बाद हम बात कर रहे हैं कि जो सेडिमेंटरी है कुछ ऐसा भी हो सकता है जैसे ये पिलेट है और ये पिलेट आपस में एक दूसरे एक तरफ मूब किया एक तरफ ये जो चट्टान है ये हमारी सेडिमेंटरी रोक्स अफसादी की बनी है और ये हमारी आगनी इग्नियासियस रोक्स की बनी है और जब ये दोनों आएंगी आमने सामने आने एक बात में टक्राएंगी बाहरी प्लेट है नीचे जाएगी और वो मेल्ट होगी पिगलेगी और एक नया रूप का निर्माण होगा एसे आपका ठीक है तो अब साधी चटान का है सीधा मेल्ट अर्थाद पिगल सकती है और मैगमा में परिबर्ते हो सकती है जिसमें सभी रूप है एक दूसरे से पाए जाते है एक चीज और है फिर में एक बार कि आपका सबसे पहले जो अलम की किरिया होगी जो अलम की किरिया होने से है मैगमा का जमाब है प्रत्विक आंत्रिक वाले भाग में और भाई वाले भाग में जमाब होगा और आगने चट्टान का अपशे और अपरदन के द्वारा है अफसाद प्राफ्त हो का अफसादी चट्टान बनेगी या सीधा ही तदाप उर दवाब के कारण रूप परिवरबितित होगा तो कायांत्रित चट्टान बनेगी ये फिक्स नहीं है कि आपका इससे पहले कायांतरत बनेगी फिर अफसादी बनेगी आपका सभी तरह से प्रोसेस आपका शुरू हो सकता है जैसे कि आपका ये वाला भाग है ये बर्सा भी हो सकती है प्लेट मुमेंट भी हो सकता है सारी क्रियां एक साथ भी हो सकती है तो सारे प्रोसाय से एक साथ चलते रहते हैं चक्र का मतलब है जिस रूप से आपकी उत्पत्ति होती है उसी रूप में पुने मिल जाना ही वो क्या कहलाता है साइकल कहलाता है तो इसमें मैंन कहा फिर आपका आगने चटान आगने से किसका निर्मान हुआ हमारा अफसादी चटान और इसके साथ साथ ही हमारा कायांतिर चटान का निर्मान हुआ अफसादी चटान से कायांतिर चटान भी निर्मान हुआ और हमारी अफसादी चटान का भी निर्मान हुआ और जब प्लेटों के साथ में होती है तो इससे मैगमा का भी निर्मान होगा दूसरा है मैटामॉर्फिक इसका पुनहे रूपांतरन होता है जैसे हमने पहले बताये था कि स्लेट है परिवर्टित होती है इस तरह से आपका कई चीजे एकजंपल आपको दिये थे कि किस तरह से होता है तो यह पुनहे पेगल सकती है और नहीं तो आपका पुनहे पेगल करकी है फिर पिलेटों के साथ है मिलने के बाद है पिलेट मुवमेंट होगा और पुन्हे मैगबाग के रूप में परिबर्तित होगी इस सभी प्रिक्रिया को हम क्या कहते हैं आपका आपका चटान चक्र अर्थात रॉक साइकल है वो आपका कहा जाता है ये था हमारा खनिज और तान वाला पार्ट कैसा लगा आपको आप ज़्यादा ज़्यादा लाइक सेर सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद